अमला अव संक लिठा ते हुंति परित संसारी बॉलिय भगवान माहामीर पावन चरित गुरुदेवजी वन्दू मन वच काय भव सागर को तरण में करो हमारी सहाई जिन शाषन जिन वानी सदा जय वन्त हो श्रमन संग सदा अविचल मंगल हो मुक्तिको प्राक्त श्रमन भगवान महामीर स्वामी उनकी परम पावन कल्यानी भागवति वानी वाचक प्रमुक श्री इंदर भोती गोतम आदी गंदर भगवन्त जूग प्रधानाचारी परम पुज्य श्री सुधर्मा स्वामी जी महाराच उनकी परम पावन पाठपरंप्रा वर्तमान आचारे ध्यान योगी परम पुज्य श्रीष्य मनीजे महाराच एवं गुरु जन सब्के पावन चर्ण सोज्यों में मिरा अनांत अनांत वारवन्दना नमस्कार उपस्थित धर्म प्रेमि सज्जनों माता अत्तवाच कोई आप से पूछे आप गुरुओं के पास क्यों जाते हों तो उत्तर तो देना पड़े गाई न ऐसा तो नहीं कि वेरेवान के आगे निकल जाओ कर भी सकते हैं लेकिन पूछने वाला संतोष्त नहीं है क्यों जाते हैं आखिर कोई ना कोई कारण तो होता है जैसा जिसका दिमाग वैसा उत्तर दे देगा अच्छा माला पढ़ते हो किसके वास्थे पढ़ते हो किसके वास्थे पढ़ते हैं कोई ना कोई कारण तो है कोई करेगा क्या करूँ मन तो नहीं करता था लेकिन गुरु ने बंदा हुआ है तो माला करेगा तेरे कार आओंगा नी तो मैं नहीं आओंगा कहते माला करते भगवान को याद करते अच्छा कहते एक बाद पूछो कहते बोलो अच्छा आपको कोई एक अवाई दे तो उसका उत्तर दोगे न फिर आपको अवाई दे फिर उत्तर दोगे तीसरी वार फिर अवाई दे तो फिर का दशा होगी मानना बड़ा शान्त है फिर उत्तर दे दिया हाँ चोथी वार फिर अबाज दे फिर उसके वार आपकी क्या दशा होगी और लगा थार 15-20 वार आपको अबाज दे दे फिर क्या दशा होगी कहते हैं तुम्हारी जा दशा है जो तुम हर सामें भगवान को अवाज्यें देते रहते हो तो भगवान की क्या दशा होगी बला भगवान को तो पागल बना दो गए और उनको अवाय देने वाले कोई एक व्यक्ति तो नहीं है कितने लोग हैं फिर भगवान की क्या दश्या हो गए अब ना तो नीद ना अराम ना कोई काम कर सकेंगे क्योंकि हर और से अवाज जहीं आ रही है अब अराम करना है काम करना तो इसका मतलब टेलीफोन के स्विच्च आफ करने पड़ेंगे क्योंकि एक थोड़ा है सब के सब की लाइने मिलती है भगवान के साथ अब सब ही और से क्या और ये कैंटियं बज रही है भगवान आओ मैं बड़ा जाद कर रहा हूँ भगवान आओ मैं बड़ा मुसीवत मैं हूँ आओ देखो वाला कितनी वाज़ें आती है अब भगवान को शांती चाहिए जो तुमारे को चाहिए कहते हैं भगवान तो शांती से बैठे थे लेकन इन पगतों ने भगवान को भी क्या कर दिया और शांत बना दिया इसलिए कहते हैं जिल लोग छोड़ के चलेगे वह कहां चलेगे कोई कहते बेकुंठ में चलेगे कोई अपने धामा कोई सचखंड में चलेगे कोई केलाज परवत पर चलेगे कोई कहीं पर चलेगे कहते जे तो हमारे को अराम से बैठने निदे अच्छा तो कहा कोई भगवान को याद करता है कोई सामाई करता है कोई पूजा पाठ करता है सारे किसके वास्थे करते है हमारे को शान्ती मिले शान्ती मिले अब कहा जे शान्ती कैसे आए भी शान्ती कोई कहता है भगवान कृपा करेंगे न हमारे को शान्ती आए कई mechanical engineer था उसने अपने जो विद्यार्थी students थे करते वेठा किसे ने switch on किया और पंखा चल पगा के तो पंखा कैसे चला करते भगवान की क्रिपा होई किसकी क्रिपा होई भगवान की क्रिपा होई कहते अच्छा बिजली का कट लगा हुआ है फिर switch on किया करते मैंने कहा था ना भगवान की क्रिपा होती तब ही चलता है अब भगवान ने क्रिपानी के लिए से नहीं चला कर लो switch on जितना मर्जी off on करते रहो जब भगवान की क्रिपा होगी तब ही जे पंखा चलेगा अब जे उत्तर किसके उपर आधारी थे शर्दा के उपर बिवेक के उपर नहीं है उसके चलने का कारण क्या है वो तो क्रेंट है जब क्रेंट आएगा तो वो चलेगा बिवेक के विजली की धारा जब विजली का प्रवाद नहीं हो गया तो फिर वह switch on off जो है वो तो संपरक को जोड़ता है अब कहते हैं क्या शांती है जा नहीं कहते हैं तो सहीं जे कब मिलती जब हम आराम करते हैं जब हम आराम करते हैं तब शांती का एहसास होता है जब आराम नहीं करते हैं तब शांती क्या हो जाती धीरे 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 खतम होते होते खतम ही हो जाती है देखो इस शरीर को अभी विश्राम की जुरूरत जदि विश्रीर को विश्राम ना दिया जाए मर्यादा से जादे मेनत की जाए ठकावट के कारण जा तो टेंपरेचर चर जाएगा जा उसका विपी हाई हो जाएगा कुछ ना कुछ तो प्रभाव पड़ेगा और जदि समय समय पर वो अराम करता रहे तो उसका शरीर ठीक चलता रहे जे तो हमारा शरीर हाड मांस का है जे जो मशिन्डरी है उसको भी तो विश्राम की जुरूरत उतिल लगाता चलाए रखो चलाए रखो उसके अंदर कितनी गर्मी पैदा हो जाती है और जब चलाए रखते हैं चलाए रखते हैं जब हीट एक स्थान से जब बढ़ जाती हैं तो वो मशिन्डरी फिर आग का आग का रूप धारन कर लेती है तो शरीर की विज़े दशा है अब शरीर के स्वस्थ के लिए शरीर का विश्राम मशीन ठीक रहे तो उसका भी समे समे पर विश्राम देना पड़ si अब आई बात आत्मा की आत्मा की समाद दिकाव आई कि इस आत्मा को अभी तो विश्राम दो ना कि अंसोत्ते तो आत्मा को विश्राम करते कहां आत्मा को विश्राम सोने के बाद भी सपनों की दुनिया में खोई लेतें कोई कहीं जाता कोई कहीं जाता हार समय चल रहा है आत्मा के विश्राम की स्थिति कौन सी है जा विलकुर कुछ नहीν करना ना किसी कोई विचार नहीं करना कोई चिंतन नहीं करना श़रीर से कुछ करना नहीं जिसको योगिक प्रक्रियां में योग निद्रा कह देखे कहते वाज टांगे पसार के लेट जाओ क्या करो टांगे पसार के लेट जाओ लेकन सोना नहीं सांस चलेगा वो चलता रही लेकन तुमने कुछ नहीं करना ना हाथ हिलाने ना पैर हिलाने लेट जाओ करते नीद आ जाएगी कोई वात नी आने दो कोशिश करना सोना नहीं जदी नीद आती है तुछ आने दो गैरी नीद में सो जाओ जब गैरी नीद आ जाएगी अब किसी ने उठाना नहीं है लेकिन आप जानते हैं सोना आत्मा का सभाव नहीं है सोना आत्मा का सभाव नहीं है व्यक्ति की ठकावट को दूर करने के लिए सोने की अवश्यक्ता है जब व्यक्ति की जितनी नीद है चाए वो चार कहंते की है छे कहंते की आठ कहंते की दस कहंते की है चाए सोड़ा कहंते की है जब उसकी सहज नीद पूरन हो जाएगी न अब उसको जेनी कहना पड़ेगा तु उठ जा जब नेंद पूरण होगी तो अपने आप उठके वैठेगा तो किसी न कहा दिया है भाई अभी जल्दी नहीं उठना अभी कुम्ब करने के मुकांगले में नहीं हो वो कितनी दिर सौते थे छे मिले तेरा थो अभी एक दिन में नहीं पूरा हुआ कम्पिटीशन करना है न उसके साथ है तो लेठना तो पड़ेगा ही अब जिसकी नेंद पूरण हो गई है अब कहो सो जा एक बार कहां दो बार कहां तीन बार कहां आखे तंग होके ख्याएगा अब मेरे बसकी बात नहीं है अब उसका शरी कैसा होगा बिल्कुल हलका फुलका हो दिमाग कैसा होगा बिल्कुल शांत होगा क्यों शांत होगा क्योंकि उसकी ठकावट उतर गए जितना आप शांत दिमाग से काम कर सकते हैं उतना ठके हुए दिमाग से काम नी कर कई वारा आप कहते हैं हमारा बच्चा पड़े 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 वो भी डर के मारे परलो बन के मारे आपको देखर करके किताब खोलता रहता है देखता रहता है पन्ने पलता रहता है फोटो देखता रहता है मां भी बड़ी खुश बाप भी बड़ा खुश बेटा क्या इसमें result आता है उसमें क्या देखते हैं जीरो कुछ भी नहीं अब उनको संदिय आएगा हमारा बच्चा इतना पढ़ता है तो इसके नंबर कम क्यों है इसका मतलब पढ़ाने वाला चेकी करने वाला पक्षिपात कर रहे है अब पहुंच जाएंगे उसके पास कहते हमारा बेठा इतना पढ़ता है तुमने फेल कैसे कर दिया कहते चाहिए कितना पढ़ता है मुझे क्या पता है मैंने तो पेपर देखना है यह देख लो पेपर जापेपर देखा तक हो रहा अब बच्चे से पूछते तु इतना पढ़ता है पेपर तेने खाली कैसे दिय तो पढ़ता कोने वला आप जीसना में तो माबाप सामने होगे तो किताब होगा माबाप ओजल होगे तो पास में मुवाइल है जाकर मैं टी-वी चलता उसका त्यान कहां पर है पढ़ाई तो नहीं हो रहे हैं पढ़ने वाले के थे हम धिमाग को विश्राम नहीं देखते मानों वच्चा आठ केंटे सोता है दस केंटे सोता है जे बड़ी बात नहीं है जब उसका दिमाग बिलकुल शान्त होगा तो चार पांच केंटे में भी इतना पढ़ लेगा कि दूसरे दस बारा केंटे में भी इतना पढ़ नहीं सकेंगे क्यों क्योंकि इसका दिमाग पढ़ लिया है, reason कर लिया है, सारा उसके दिमाग में बैठ जाएगा, और जदी बांद के बैठाओगे, उसके अंदर पढ़ाई का गवरव पैदा करो, कि पढ़ने की क्या क्या लाग है, ऐसा होगा, जे होगा, जब उसके दिमाग में बैठेगा, और कहाँ अपनी अव मेनत करो, जिस समय ठक जाएं, तो सो जाना, लेकिन अपना समय व्यर्थ नहीं करोगा, तो ऐसे वच्चे जवन को एहसास होता है, तो मन से मेनत करते हैं, और सफलता की शिक्रों को कसपरश करते हैं, अब वा तो आत्म समाद्धी करते, कहा, जैसे शरीर के अंदर वो थकावट आ जाती है, अब देखो इस सातना को, अच्छे काम करने से इतनी थकावट नहीं होती, जितनी गलत काम करने से थकावट होती है साथ कुव्यस्णों की बाद कर रहा है इन साथ कुव्यस्णों का त्याग कर रहा है केते हैं पूरन त्याग क्या है जब हमारा मन भी उस और ना जाए बंदे हुए नहीं हमें ये काम नहीं करना क्यों कि हम जैन है हमें ये काम नहीं करना क्यों नहीं करना क्योंकि हम गुरु के पास जाते गुरु ना करते कहतें आप इसलिए रुके हुए है केवल अपने परिवार के संस्कारों के कारण जब Ri exclusive इसे जदी मानौ आपका परिवार आपके गुरु जन आपके ऊपर से रोक हटा दे फिर क्या होगा फिर इसका मतलब वो काम करोगे जदी वो काम करोगे तो इसका मतलब केवल उनके कारण से रुके थे तुमारी आत्मा नी रुकी हो आत्मा ने समझा नहीं जब आत्मा को समझ आ जाएगी कि इनसे आत्मा का नुक्सान होता अपने नुक्सान के साथ दूसरे का भी नुक्सान होता है हम समाजिक प्राणी हैं हमें ऐसा कोई काम नहीं करना जो अपने लिए जा दूसरे का नुक्सान करने वादा जे सात्तों कुव्यसनों का त्याग इसी वाद को ले करके हमारे गुरु जनों ने इनका उपदेश दिया है सात्तों को व्यवसन जे आत्मा की परिवार की समाध की और शांती का कारण और व्यवस्था का कारण जानते हैं जदी कोई व्यक्ति सच्चे अर्थों में धरम के रास्ते पर हैं तो उसके उपर गवर्मेंट की कोई कानोन की धारा नी हो एक प्रसायंग आता है चारित्तर चूडामानी संजम समेरु श्री मयाराम जी महराई ने जवन ने दिक्षा ली तो उनके गाम में ऐसे लैर चली दिक्षा लेने वालों हम भी दिक्षा लेंगे और हम भी दिक्षा लेंगे कितने लोगों ने दिक्षा ली एक व्यक्ति की शाद्धी होगी हुई थी उसके भी लटक उठ गए हाउस का रिष्टेदार उसका बहनोई परिवार के पुलिस में थे जानते हैं पुलिस वालों का अपना दबका होता है वो भी दबका मारनी लगे देख तेरे को जेल में बंद कर देंगे कर लो और वो भी ऐसा चलते चलते पट्याला के राजा तक बात पोंच गी में जब उसको राजा के सामने लाया गया क Charlie के गने लगे तू मैंने क्यों तो कार जां मियरा मन नी लगता मेरी आत्मा वहां त्यार नहीं होते हैं मैंने सन्यास लेना है मैंने अपनी आत्मा का कल्यान करना है जनमर्ण से मुक्ति के और जाना है कैते हमने यह तेरी वाक्ते नहीं सुननी जद्धी तेने हमारा कहना नीन मानना हम तेरे को जेल में बंद कर देंगे कैते ठीक है करदो बंद दुनिया में एक नया इतिहास बनेगा कैते क्या बनेगा कैते जे जेल उच्छरिंखल व्यक्तियों के लिए ओती है किसके लिए जो कानून का उलंगन करते हैं जो जर जरू जमीन के पोगी हैं उनके लिए हैं लेकिन जो जर जरू जमीन का त्यागी है जो उनके लिए नहीं है मेरे को कहरे गृष्टी नहीं चाहिए मेरे को धान नहीं चाहिए मेरे को जमीन नहीं चाहिए मैं तो इन सब को छोड़ चुका हूँ अन्तै करन से अब आपने जेल में बंद करना कर दो क्योंकि तुम्हारे पास जिसकी लाठ्थी उट्सकी बेंसर वो ही वहात है न जिसके पास जोर है जो चाहे वो करवाल है लेकर मेरी आत्मा प्रमात्मा के मारता पत्थिक है जव राजा ने सुना और कहने लगा बिल्खुल ठीक है जर जरु जमीन के त्यागी के लिए जेल नहीं है क्योंकि वो तो अपने संजव में आ गया वो तो अपनी आत्मा में केंद्रित हो गया वो जंसार के किसी कानून का उलंगर नहीं करता वो हिंसा नहीं करता चूट नहीं बोलता चोरी नहीं करता ब्यविचार नहीं करता परिग्रे के चक्कर में नहीं है वो किसी पर क्रोब नहीं करता किसी पर अहंकार नहीं करता किसी से चल कपड़ नहीं करता किसी की संपत्थी पर ललचाता नहीं किसी से घ्रिना किसी से आसकती प्यार वो भी उसके जीवन में नहीं है किसी से लड़ाई चगड़ा नहीं चुगल खौरी नहीं किसी की निंद तो दिक्षा ले मैं तेरी दिक्षा के लिए अनुमत्ति देता हूँ कहने का मतलब जिस समय व्यक्ति इन कुव्यस्नों को छोड़ देता है वो फिर दुनिया के लोगों से क्या हो जाता है अलग हो जाता हूँ उसके लिए एक ऐसी आधार शिला बन जाती है जैसे आप मकान बनाने के लिए जमीन त्यार करते हैं नीव खोते हैं तो इसका मतलब जब किसी के जीवन आत्मा ने इन सातों कुव्यस्नों का त्याग कर दिया है तो वो धरम करने के योग्ये बन गया चार का सुना दिया है प्राहिकिस्त्री का थ्याग विश्या गमन का थ्याग जे पूर्शों के लिए हैं और वेहनों के लिए प्राहिपुरश का थ्याग और जो मर्यादा रखी हैं वो उछ occupied कोड़े की तरह नहीं है वहां पर भी ब्रह्मचरे का अभ्यास करना है इन वासनाओं को बढ़ाना नहीं है इन वासनाओं को कटाना है ब्रह्म चरे का अभ्यास करना है इस ब्रह्म चरे का कितना गौर्व है देवा वीतंग नमंसंति देवता भी उसको नमस्कार करते हैं देवदानव गंदवा जख रख सकिन्नरा बंब यारिंग नमंसंति दुकरंग जे करन्तिता देवदानव गंधारव चारों जातियों के उस आत्मा को नमस्कार करते हैं जो ब्रह्म चरे का पालन करते हैं क्यों क्योंकि जे दुश्कर ब्रत है क्योंते सारे देवता नमस्कार करते हैं जो संतों से जुड़ा ही जिसकी आत्मा जागरित है जिसको त्याग का महत्यू है जिसको स्ञंयम का बोद्य है वह जब ऐसे त्याग की मूर्थी को देखता है तो उसका मस्तख शब्धा से जुक जाता है ऐसे देवताव में भी तो कितनी श्रेणिया है और छोड़े तीन श्रेणिया तो है कोई सम्यक दृष्टी है कोई मिथ्या दृष्टी है कोई मिशर दृष्टी है लेकर जो सम्यक दृष्टी है वो देवता क्या करेगा जब ऐसी त्याग मूर्ति को देखेगा तो उसका मस् चुक है उस ब्रह्मचारी को उससे क्या फर्क पड़ता है लेकर ब्रह्मचरे का पालन करने से जो उसको लाव मिला है उस लाव के आगे दुनिया के सारे लाव क्या पड़ जाते हैं ठिक्के पड़ जाते कहां जिसके जीवन में जे ब्रह्मचरे सदाचार आ गया इसका मतलब अब उसके लिए धरम का द्रवाजा खुला है अब धरम करना उसके लिए असान होगा जिनके जीवन में जो सदाचार ब्रहमचरे आगया है उनके लिए माला भी ठीक होगी माला भी ध्यान से होगी समाइक भी ध्यान से होगी पोशत भी ध्यान से होगा स्वाध्याय हर क्रिया ध्यान से होगी और जिनके जीवन में ब्रह्म चरे नहीं है उनकी हर समय शिकायत रहेगी माराजी माला के अंदर मन नी लगता समाय के अंदर मन नी लगता साधना के अंदर मन नी लगता मन कहा जाता है इसका मतलब क्या है वैसे नहीं कह रहा है मेरे अंदर जे बुराई है जे बुराई है लेकर जे सूचना ही वता रही है अभी आत्मा और जीतेंद्रिय है आत्मा ने इंद्रियों के उपर वस नहीं किया आत्मा का मन के उपर वस नहीं है अब इसके उपर वस नह करो जब उनकी सिक्षाओं का पारण करो गे नए पाप करम आने रुक जाएंगे और पुरानी करम तूटना शुरू हो जाएंगे फिर एक दिन आएगा उसका मन लगने लग जाए अब इसके आगे कल जैसे अफसर होगा सुनाने को प्रियास के जंगों जंगन वाले ओ जंगो जंगों जंगन वाले ओ जंगों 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 जंग एक एक मूल जिवे हिरावन मूल है एक एक मूल जिवे सुनो सुनन वाले ओ सुनोन वाले आगे सुनो सुनन वाले ओ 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 पर पर प्याले कियो प्रेमियो पेयार्यो पर पर प्याले कियो प्रभूरस पीड ते कि नौन वाले आगे प्रभूरस ज्ञान वाला डंका बंजोन वाले आगे ज्ञान वाला डंका बड़े सभागे के साथ आज सभी को बीतरागवाने का या दिवे पावन कुनित संदेश रवन करने का सभागे मिल रहा है